देश विदेश की सभी खब्रों से थुड़े रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब परें और बैड आइकन दबाना ना भूलें और खबर पार हमारी पहली नजर नमस्का मैं प्रीति शर्म और आप देख रहे हैं कॉर्बेट पिलेटी न्यूस खबर सितारगन से है सडकरा चौकी पुलिस ने नशे की व्रूद अभियान चलाते हुए एक युवक को मैं एक गिलोग्राम अफीम के साथ गिराफतार करने में सफलता हासिल की है अंतरास्ट्य बजार में पकड़ी गई अफीम की कीमत 10 लाग रुपय आकी पाई गई पुलिस ने अभियोग के खिलाफ अभियोग दर्ज कर लिया है और उसे नयायाले में पेश किया जा रहा है जानकारी का अनुसार वरिस पुलिस अधिशक के निर्देश पर नशा और नशे के कारोबारियों के विरूद अभियान चलाया जा रहा है इसी के थैस सितारगंज कोटवाली की सड़करा चौकी पुलिस द्वारा चौकी प्रवारी हरविंदर कुमार के नेतरित में नकटपुरा चौकी और से एक पलेटीना मोटर साइकल से एक इवक आता दिखाई दिया जो पुलिस को देखकर वापस भागने लगा शक होने पर उसे रोका गया तो सफेद रंगे थैले को चिपाने लगा पुलिस ने थैले को अपनी कबजे में लेका देखा तो उसमें करीब एक किलो अवैट अफीम वरामत हुई पूस्ताज में अभियूक ने अपना नाम आगास अली पुत्र अजगर अली निवासी ग्राम सिसाईया थाना सितारगंच बताया अभियूक ने पुलिस को बताया कि वे अफीम को बेचने के लिए ले जा रहा था कि उसे पुलिस द्वारा पकड़ लिया गया पुलिस ने अभियूक के विरुद एंडिपीएस एक्ट के दहर अभियूक दर्ज किया और उसे अब नए आले में पेश किया जा रहा है पुलिस ने बताया कि पकड़ी गई अफिम के अंतरास्टी इस्तर पर 10 लाख रुपए की अनुमानित कीमत आकी गई है पुलिस टीम में मुख्य रूप से चौकी प्रवारी हरविंदर कुमार के अलावा कॉंस्टेबर बलवन सिंग, आमर दीप तथा जिलेंदर राय आदिश शामिल थे आप देख रहे सितार गन से मुहम्मद उस्मान अंसारी के रिपोर्ट फिलाल खबरों में इतना ही बाकी खबरों के लिए देख तरी कॉटबेट पुलेटी नियूज नमस्कार अब दली उसे स्रिया का रहने वाला है उससे अवेद एक किलो अखीम बरावट हुई है और उसे फखल कर जर्फार कर जागा है और उसे दाराओं में अंड़ीपेस में मुगत्मेपनी किया गया है और उसे अभी रिमान के लिए पीश के जा रहा जेल वेजिए है इंतर्नेशनल मार्केट लगवच्ट विसलाग के आसकार बताई आ रही है है एक किलो अपिजर को खाए है कि आज तो